हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग पैरामेडिकल के कोर्स bmlt के बारे में बात करेंगे, जो बैचलर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी जो bmlt course होता है, ये पैरामेडिकल के अंतर्गत आते हैं। तो आज इसका पूरा फुल हम लोग देखेंगे कि इसका क्या स्कोप है, क्राइटेरिया कहाँ से आप कर सकते हैं, पूरा एकदम फुल रिव्यू करेंगे। तो स्टूडेंट आप लोग वीडियो लास्ट तक देखिएगा। अगर आप लोग को bmlt करना है या bmlt के बारे में जानकारी चाहिए तो वीडियो आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Bachelor of medical laboratory technology bmlt इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। Bachelor of medical laboratory technology is the three years under graduate course. ये अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, कितने ईयर्स का होता है? थ्री इयर्स का होता है और सिक्स मंथ इसका इंटर्नशिप चलता है। Which offer candidate thorough knowledge about the laboratory equipment. अब अगर आप ये कोर्स करते हैं तो आप लोग को लेबोरेटरी इक्विपमेंट के बारे में नॉलेज प्रोवाइड किया जाएगा एंड लेबोरेटरी डायग्नोस्टिक प्रोसीजर आप लोग को एकदम क्लियर करना पड़ेगा। The course is helpful for student who wish the pursue a career in the management of laboratory. अगर आप ये कोर्स कंप्लीट करते हैं तो आप management laboratory, advancement in laboratory and instrumentation में आप लोग अच्छे से जानकारी हो पाएगी। With BMLT being one of the fastest growing field, ये bmlt जो bmlt आप पैरामेडिकल का कोर्स करेंगे ये आगे चल के ग्रोइंग फील्ड मीन्स आपका फास्टेस्ट ग्रोइंग फील्ड है in the health care sector में। The demand for qualified professional are growing every day पर for the treatment of rapidly growing disease. कोई मीन्स आप अगर मान लीजिए कोई भी बीमारी हो रही है तो आप लोग को चेक ज़रूर कराना पड़ता है, टेस्ट कराने पड़ते हैं। तो आप लोग bmlt एक प्रोफेशनल ग्रोइंग मतलब एक कोर्स है। Degree in BMLT help you gain practical and technical knowledge. आप लोग को प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिलेगा और टेक्निकल नॉलेज भी मिलेगा। राइट डायग्नोसिस करने के लिए आपको मिलेगा and how to effectively run biomedical biomedical laboratory के बारे में आप लोग को जानकारी मिलेगी। Bachelor of medical laboratory technology course highlight हम लोग देखेंगे। Some of the major highlight of the BMLT course are follow आपको करना पड़ेगा। इसका कोर्स का नेम क्या है? Bachelor of medical laboratory technology. Short name क्या होता है ये आप लोग देख लीजिए, इसी के नाम से हम लोग पुकारते हैं कि आप bmlt करेंगे तो bmlt देख लीजिए। ड्यूरेशन कितना होती है आप लोग का? थ्री इयर्स का कोर्स होता है, सिक्स मंथ की इंटर्नशिप होती है। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं, अच्छे कॉलेज से करते हैं तो आप लोग को तीन इयर्स की जब उसमें पढ़ क्या होती है, थ्योरी पढ़ाई जाती है, तो आप लोग को कहाँ मेडिकल कॉलेज में आपकी पोस्टिंग भी लगती है, आपको ड्यूटी भी करनी रहती है, बहुत मज़ा आता है। आप लोग अच्छे से सीख पाते हैं कि हाँ क्या ब्लड का ब्लड बैंक में लगती है, आपकी ड्यूटी भी लगती है, तो आपको वहीं पे सब कुछ सीख जाते हैं। और सिक्स मंथ की जब ये थ्री इयर्स कंप्लीट हो जाता है कोर्स, तब आपको सिक्स मंथ की इंटर्नशिप मिलती है। तो आपको ये मेडिकल कॉलेज से इंटर्नशिप आपको करनी रहती है। एलिजिबिलिटी क्या होती है, अगर आप ये करना चाहते हैं तो टेन प्लस टू आपको इंटर पास आउट होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में फिफ्टी परसेंट आपके मार्क होने चाहिए। एडमिशन प्रोसेस क्या होता है, अगर आप bmlt का कोर्स करना चाहते हैं, किसी भी कॉलेज से करना चाहते हैं, तो यह मेरिट बेस पे होगी। टेन प्लस टू के जितने आप इंटर और हाई स्कूल में परसेंटेज होंगे, या इंटर बेस पे होगा या फिर इंटर और हाई स्कूल दोनों मिला के होगा। तो मैक्सिमम इंटर बेस पे जितने आप परसेंटेज होते हैं उसके मेरिट लिस्ट बनती है, उसके बेस पे हो जाता है, या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। तो उत्तर प्रदेश में तो एंट्रेंस एग्ज़ाम मैक्सिमम होता है bmlt के लिए, या फिर प्राइवेट कुछ कॉलेज हैं जो कि आपका पेड सीट पे वो करते हैं। Bachelor of medical laboratory technology BMLT eligibility criteria क्या है, टेन प्लस टू होना चाहिए, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपका रिक्वायर होना चाहिए, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट लेते हैं, कहीं कहीं सिक्सटी परसेंट लेते हैं, कहीं कहीं फिफ्टी परसेंट लेते हैं। ये college college to college vary करता है। और साइंस मैंडेटरी सब्जेक्ट मीन्स आप मैथ स्टूडेंट ये नहीं कर सकते। एज लिमिट क्या होनी चाहिए, ये भी एज लिमिट कॉलेज पर कॉलेज ये वेरी करती है। Admission process for BMLT, admission process for bachelor in medical laboratory technology is conducted either through entrance exam होगा या फिर मेरिट बेस होगा। डायरेक्ट एडमिशन भी होते हैं इसमें। Direct admission process follow by majority of college in India. जो इंडिया में अधिकतर कॉलेज हैं वो डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, पेड सीट पे लेते हैं, लेकिन पैसा अधिक लगता है। Through this pathway candidate are selected on the basis of their marks scored in intermediate examination. For this candidate simply have to apply to the college of university. तो कॉलेज ऑफ यूनिवर्सिटी जैसे आप यूपी में ले ले लीजिए, तो यूपी में लगभग गवर्नमेंट कॉलेज लगभग ऐसे हैं, दस से पंद्रह कॉलेज ऐसे हैं जो bmlt course गवर्नमेंट कराते ही है। तो आप लोग वहाँ से फॉर्म अप्लाई करके इस ईयर तो मैक्सिमम मेरिट बेस पे ही हुआ है और अभी कुछ बाकी भी हैं और कुछ करा रहे हैं। तो अभी अगर स्टूडेंट को या अभी ये नहीं कंफर्म हुआ है कि यूपी यूएमएस सैफई इटावा, जो UP UMS Uttar Pradesh university of medical science Saifai Etawah में है, अभी यहाँ पे bmlt, यहाँ पे पैरामेडिकल, फार्मेसी और नर्सिंग की अभी सीटें फिलअप होनी बाकी हैं। तो अगर जिस भी स्टूडेंट को ये यहाँ का फॉर्म भरना है तो अभी तो ये नहीं क्लियर हुआ कि अभी फॉर्म कब आएगा, या आएगा तो मेरिट बेस होगा या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू होगा, अभी ये क्लियर नहीं हुआ। जैसे ही क्लियर होता है आप लोग को वीडियो के माध्यम से तुरंत मेरे ही वीडियो पे, मेरे चैनल पे सूचित किया जाएगा। और आप लोग को अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम ये कराती है तो मेरे चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के वहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिजिक्स में थर्टी थ्री क्वेश्चन आते हैं, केमिस्ट्री में थर्टी थ्री क्वेश्चन आते हैं और बायोलॉजी में थर्टी फोर क्वेश्चन आते हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, विदाउट माइनस मार्किंग के होते हैं। तो मेरे चैनल फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के अभी काफ़ी क्वेश्चन कराए गए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते भी हैं और अभी जैसे ही फार्म आती है, अगर एंट्रेंस एग्जाम होता है तो काफ़ी क्वेश्चन फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के मेरे चैनल पे इतने क्वेश्चन कंसेप्ट थ्योरी करा दिए जाएंगे कि आप लोग का सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। तो चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको क्योंकि करना है, क्योंकि ये चैनल जो है आप ही लोग के हेल्प हेल्पफुल के लिए क्रिएट किया गया है कि आप लोग अच्छे से पढ़ाई करके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करके आसानी से जो कोर्स करना चाहेंगे आसानी से कर सकेंगे। तो अगर फार्म आती है तो तुरंत आप लोग को सूचित किया जाएगा। कमेंट्स आप बार बार पूछते हैं और आप लोग वीडियो में, मैं हर वीडियो में ये बताता हूँ कि फार्म कब आएंगे वहाँ के U P M S F I के। अगर अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, देख लीजिए। Those candidate who meet student, हम लोग B M L T bachelor, ये बैचलर डिग्री है, डिप्लोमा डिग्री नहीं है, बैचलर डिग्री है पैरामेडिकल की। bmlt के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। Those candidate who meet the cut off score है more marks in cut off will be eligible for BMLT admission. अगर एडमिशन होता है और एंट्रेंस एग्जाम होता है तो आप लोग को जितने अच्छे नंबर पे सही, अगर आप cut off cut off cross करेंगे, अच्छे नंबर लाएंगे और काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग के थ्रू आप लोग को एक सीट मिलेगी। BMLT entrance exam, some of the popular BMLT entrance exam are follow, जैसे मणिपाल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट लेती है, जामिया हमदर्द एंट्रेंस टेस्ट लेती है, अमेठी यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट लेती है। तो यूपी में काफ़ी लगभग जहाँ पे जैसे गोरखपुर, लखनऊ, बनारस, फिर ये आपका इलाहाबाद, सैफई, इटावा, यहाँ सब जो होती है यहाँ पे bmlt की पेपर कराए जाते हैं एंट्रेंस एग्जाम, उसी के थ्रू आप लोग को एक सीट मिल जाती है। चलिए आगे देखते हैं। Bachelor of medical laboratory technology BMLT syllabus क्या होता है। अगर आप bmlt करते हैं तो फर्स्ट ईयर में आप लोग को क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, एनाटॉमी, पैथोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी और कंप्यूटर भी पढ़ना पड़ेगा, फिजियोलॉजी भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इतने आप लोग को पढ़ने पड़ेंगे। सेकेंड ईयर में जाएंगे, anatomy, pathology, microbiology, communication skill second पढ़ेंगे, बायोकेमिस्ट्री, कंप्यूटर स्किल पढ़ेंगे, बायोकेमिस्ट्री फर्स्ट, बायोकेमिस्ट्री सेकेंड और फिजियोलॉजी भी आपको पढ़नी पड़ेगी। तो ये थर्ड ईयर में देख लीजिए क्या पढ़ना है, मैनेजमेंट, लैब मैनेजमेंट पढ़ना है, पैथोलॉजी पढ़ना है, बायोकेमिस्ट्री पढ़ना है, पीसीएम पढ़ना है, बायोकेमिस्ट्री सेकेंड, फिर फिजियो फिजियोलॉजी पढ़ना है, कंप्यूटर स्किल, कम्युनिकेशन स्किल, ये सब आप लोग को पढ़ना पड़ेगा। तो स्टूडेंट ये एकदम क्लियर देख लीजिए, BMLT career option and job, आपका जॉब प्रोस्पेक्टस क्या है, ये एकदम इंपॉर्टेंट है। बैचलर अगर आप bmlt course करते हैं, integral part of the health sector after pursuing BMLT, BMLT complete करने के बाद student can also go for ये मास्टर डिग्री। स्टूडेंट अगर आप bmlt course कर लेते हैं तो आप लोग को एमएलटी भी चांस रहता है कि आप लोग एम भी कर सकते हैं, मास्टर डिग्री होती है। आगे आप B M L T after B M L T करने के बाद आप एम एल टी भी कर सकते हैं। एम एल टी करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आप they can also start teaching, आप पढ़ा सकते हैं। जहाँ पे bmlt course पढ़ाया जाता है वहाँ पढ़ा सकते हैं। Student can even start their own laboratory, अपना खुद का लेबोरेटरी चला सकते हैं। Undertaken private practice, undertaken आप प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। Some of the popular job roles offer to B M L T holder, जो bmlt स्टूडेंट होते हैं उनको लिए ये जॉब हो प्रोवाइड किया जाता है। जैसे सिस्टम एनालिस्ट, मेडिकल टेक्नीशियन बनते हैं, लैब टेक्नीशियन, स्कूल टीचर भी बन सकते हैं, R and D lab assistant, laboratory technician बन सकते हैं, हेल्थ केयर एडमिनिस्ट्रेटर हो सकते हैं, लैब मैनेजर हो सकते हैं, लैब सुपरवाइजर या एजुकेशनल कंसल्टेंट बन सकते हैं। ये देख लीजिए स्टूडेंट, आपका हॉस्पिटल में भी लेबोरेटरी, ब्लड बैंक और रिसर्च, ये सब में रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर में, फार्मास्यूटिकल सेंटर में या डायग्नोस्टिक सेंटर या नर्सिंग होम या प्राइवेट लैब्स में आप वर्क कर सकते हैं। This salary of the B M L T degree holder vary करती है। अगर आप ये देखना पड़ेगा आप कहाँ पे वर्क करते हैं, किस, किस मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं, किस प्राइवेट कॉलेज में करते हैं। हर प्राइवेट कॉलेज और हर एंट्रेंस एग्जाम जो क्वालिफाई करके आप कंप्लीट कर लेंगे तो आप लोग को ये जॉब मिल जाएगी। और एनुअली सैलरी जो होती है पर ईयर आप लोग को बिटवीन मीन्स मान लीजिए three to five lakhs per year में आप लोग का सैलरी होगी। The top recruiting companies in the field of B M L T are maximum hospital, Fortis hospital, nursing home, clinics, metro hospital and others पे आप लोग काम कर सकेंगे। तो स्टूडेंट ये एकदम कंप्लीट आप लोग का bmlt का हम बता दिए हैं कि bmlt डिग्री क्या होती है, पैरामेडिकल कोर्स में आते हैं। तो स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बीपीटी के बारे में देखेंगे, बीपीटी फिजियोथेरेपिस्ट के बारे में देखेंगे, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपिस्ट ये भी पैरामेडिकल का कोर्स होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पूरा फील्ड रिव्यू करेंगे कि ये कौन सा कोर्स है, अच्छा कोर्स है, कैसा कोर्स है। तो bmlt तो गजब का कोर्स है, इसका आगे चल का स्कोप भी है। तो चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में बीपीटी के बारे में स्टूडेंट बात करेंगे। और स्टूडेंट आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने शेयर, आप लोग चैनल को शेयर भी करिए, अपने स्टूडेंट, अपने, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करिए और जहां भी आपका शेयर अपने फेसबुक पे शेयर करिए, चैनल को शेयर भी करिए। चलिए स्टूडेंट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आएंगे किसी बेस्ट वीडियो के साथ। Thank you.